दोस्तों नमस्कार, मैं SANDEEP KUMar एक बार फिर से आप सभी का अपने इस नए वीडियो सेशन में हार्दिक स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में हमने सफलता के पैरामीटर्स के बारे में बात करी थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में पड़ी लिंक के जरिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसी क्रम में हमने ये भी जाना कि दुनिया में केवल चार से पाँच प्रतिशत लोग हैं जो अपने जीवन में मनचाही सफलता हासिल कर सकते हैं, अपनी अभिलाषाओं को पूरा कर पा रहे हैं, अपने जीवन में अपने सभी सपने पूरे कर पा रहे हैं। वहीं पंचानवे प्रतिशत लोग अथक प्रयास करने के बाद भी, पूरा संघर्ष करने के बाद भी उनकी जो अभिलाषाएं हैं, जो उनके सपने हैं, जो सफलता वो चाहते हैं, उन्हें हासिल नहीं कर पा रहे। आज इस वीडियो के जरिए हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर वो क्या कारण है जिसकी वजह से इतनी बड़ी पॉपुलेशन, पंचानवे प्रतिशत लोग दुनिया में अपनी सफलता से या अपनी सफलता को हासिल करने से वंचित रह जाते हैं। आज हम उस रूट कॉज को पूरी तरह से समझेंगे और ना केवल समझेंगे बल्कि उसे पूरी तरह से अपने जीवन से हम कैसे दूर करें इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। हम वो समाधान ढूंढेंगे जिसके जरिए हम अपने जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं उसे हम प्राप्त कर पाएं। दोस्तों, आज एक आम जीवन की समस्या यही है कि हम अपने जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं वो हमें प्राप्त नहीं हो रहा है, बल्कि मैं तो कहूँ उसके उलट हमें प्राप्त होता है। जहाँ एक इंसान, एक आम इंसान जीवन में धन की इच्छा रखता है, धन कमाना चाहता है, पैसा कमाना चाहता है ताकि वो एक सिक्योर लाइफ जी सके, एक बेहतर लाइफ जी सके, अपने आने वाले जनरेशन के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने सोसाइटी के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए कुछ कंट्रीब्यूट कर सके। लेकिन समस्या यह है कि जहां वो धन की अभिलाषा रखता है, जहां वो पैसा कमाना चाहता है, वहीं उसे स्कैर्सिटी के दौर से गुजरना पड़ता है। आज ज़्यादातर लोगों के जीवन में पैसे की कमी सबसे बड़ी समस्या है। हम जिस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहते हैं उसमें पैसा एक इंपॉर्टेंट एंटिटी है जिसके बारे में मैंने पिछले सेशन में चर्चा करी थी। इसके अलावा हम में से ज़्यादातर लोग जो चाहते हैं कि हम अपने जीवन को उमंग के साथ, एंथुसियाज्म के साथ जिएं, वहीं हम मेंटल फिजिकल फटीग के शिकार हो रहे हैं। एक थकान है, एक थका देने वाला बोझ है जो कहीं ना कहीं हमें हमारे ऊपर एक दबाव बना रहा है। और इसकी वजह से जहां हम अपने जीवन को खुशियों के साथ, मस्ती के साथ जीना चाहते हैं, वहीं हम stress, anxiety, anger, frustration, irritation, यहाँ तक कि डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं। जहां हम अपने जीवन में प्यार पाना चाहते हैं, बांटना चाहते हैं, वहीं हम हेट एंड जेलसी के शिकार हो रहे हैं। हम अपने जीवन में डिसोरिएंटेड हुए पड़े हैं। दोस्तों, इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट, आज लैंसेट, जो कि दुनिया में बहुत ही जानी मानी पत्रिका है मेडिकल साइंस के वर्ल्ड में, उसका एक आकलन ये कहता है कि दुनिया का पंचानवे प्रतिशत पॉपुलेशन किसी न किसी एक खतरनाक बीमारी से ग्रसित है। कोई ना कोई एक ऐसी डिजीज़ दुनिया के पंचानवे प्रतिशत लोगों के भीतर है जो उनके मृत्यु का कारण बन सकती है। और उसमें से भी तीन से पाँच प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनके भीतर कम से कम पाँच ऐसे डिजीजेज हैं जो उनके मृत्यु का कारण बन सकती है। यानी कि दुनिया में एक बहुत बड़ी आबादी है जो बीमार जीवन जीने को विवश है। सो द पॉइंट इज़ कि जहां हम में से सभी अपने जीवन में स्वस्थ रहकर जीना चाहते हैं, वहीं हम कहीं ना कहीं अस्वस्थ हो रहे हैं या डिजीजेस के शिकार हो रहे हैं।
इन सभी समस्याओं के जड़ में, मूल में क्या कारण है, आज उन चीज़ों को हम समझने का प्रयास करेंगे और कैसे इसे दूर करें इस पे भी चर्चा करेंगे, जैसा कि मैंने पहले ही कहा। लेकिन हम उस मूल समस्या पे बात करें, उस रूट कॉज पे बात करें, उससे पहले मेरा एक सवाल है जो मैं आपके जहन में डालना चाहता हूं, और वो सवाल है, are we really connecting with those things which we want in our life? क्या सही मायने में हम पूरे मन से उन चीज़ों के लिए प्रयास कर रहे हैं जिन चीज़ों को हम प्राप्त करना चाहते हैं अपने जीवन में? क्योंकि एक बहुत ही पुरानी कहावत है जो तथ्यात्मक रूप से सत्य भी है कि अगर आप पूरे मन से किसी चीज़ को चाहते हैं तो वो चीज़ आपको मिल जाती है। यहाँ तक कहा गया है कि अगर आप पूरे मन से किसी चीज़ को चाहते हैं तो पूरी कायनात इस साजिश में जुट जाती है कि वो चीज़ आपको प्राप्त हो जाए। And this is called law of attraction. But उसकी शर्त यही है कि आप पूरे मन से उस चीज़ से जुड़ें, पूरे मन से उस चीज़ की अभिलाषा रखें और पूरे मन से उस चीज़ के लिए कर्म करें। और समस्या यही है, कहीं ना कहीं हम पूरे मन से उन चीज़ों से कनेक्ट नहीं हो पा रहे। आखिर उस कनेक्टिविटी को क्रिएट करने में कौन सी ऐसी चीज़ है जो बाधा बनकर उभर रही है? कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमारी और हमारी सफलता के बीच दीवार बनकर खड़ी है? दोस्तों, अगर सच कहूं तो वो केवल एक चीज़ है, and that is our thoughts, हमारे विचार। एक स्टैटिस्टिक ये बताती है कि हम दिन भर में तकरीबन पचास हज़ार विचारों को जन्म देते हैं और जिसमें से पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा विचार नेगेटिव होते हैं, नकारात्मक होते हैं। एक आम इंसान जब भी जीवन में कोई डिसीजन लेना चाहता है, कुछ बड़ा करना चाहता है, इमीडिएटली उसके मन में कई ऐसे नेगेटिव थॉट्स आते हैं जो उसे ड्रैग करते हैं, जो उसे पीछे खींचते हैं, जो उसे रोक लेते हैं, जो बाधित करते हैं, ताकि वो एक्शंस ना ले सके, ताकि वो अप्रोप्रिएटली एक्ट ना करे। और याद रखें, आपके एक्शन ही हैं जो आपके जीवन में आपके लिए रिजल्ट प्रोड्यूस करते हैं। सो समस्या यह है कि या तो ज़्यादातर लोग एक्शन ले नहीं रहे, अपने सपनों के लिए काम नहीं कर रहे हैं, या तो फिर काम करते हुए पूरे मन से काम नहीं कर रहे। कहीं ना कहीं उनके भीतर कोई ना कोई संदेह है जिसकी वजह से वो पूरी तरह से कनेक्ट नहीं हो पाते। उनके कम्युनिकेशन में, उनके कनेक्शन में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है और वो उन चीज़ों को सही तरीके से अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे, उन अपॉर्चुनिटीज़ को वो देख नहीं पा रहे, उनकी पर्सपेक्टिव वो नहीं बन पाती क्योंकि उनके विचार नकारात्मक हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा कि जब भी हम कोई बड़े डिसीजन लेना चाहते हैं उस वक्त हमारे मन में कुछ विचार आते हैं। कैसे विचार आते हैं, मैं कुछ उदाहरण आपके सामने पेश कर रहा हूँ। कई बार लोग ऐसा मानकर चलते हैं कि मेरे पास संसाधन की कमी है और इस वजह से मैं उन चीज़ों को प्राप्त नहीं कर पाऊंगा जिसके लिए मैं प्रयासरत हूं या जो मैं चाहता हूं। कई बार इसके इतर कई लोगों की समस्या ये होती है कि वो ये सोचते हैं या उनके अंदर वो विचार आते हैं कि मेरे पास संसाधन तो है लेकिन मैं नहीं जानता कि मैं इनका इस्तेमाल कैसे करूं, और अगर मैंने गलत इस्तेमाल कर लिया तो जो भी संसाधन मेरे पास हैं वो भी लुट जाएंगे, वो भी चले जाएंगे, आई लूज़ दैम। कई बार तो लोग अपने उस काम को ही कोसते रहते हैं जिस काम के जरिए उनका जीवन यापन हो रहा होता है। कई बार लोग कहते हैं ये काम मेरे लायक नहीं। कई बार इसके उलट लोगों के मन में विचार आता है कि मैं किसी काम के लायक नहीं, मेरे अंदर तो स्किल्स की कमी है, मेरे अंदर तो टैलेंट की कमी है। कई बार लोग ये कहते पाए जाते हैं कि मेरी हैसियत कहाँ। कई बार तो लोग प्रोक्रास्टिनेट करते रहते हैं कि चलो बाद में कर लेंगे, अभी रहने दो, कल देखेंगे। कई बार लोग तो इस वजह से कुछ नहीं करते कि लोग क्या कहेंगे, लोग हंसेंगे मुझ पर अगर मैं फेल कर गया। ये धारणा उनके मन में रहती है कि हो सकता है मैं फेल कर जाऊं, या अगर मैं फेल कर गया तो लोग मुझ पर हंसेंगे।
लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, लोग क्या कहेंगे। इसके अलावा भी कई तरह के विचार आते हैं मन में लोगों के, जैसे मुझे अच्छी परवरिश नहीं मिली, मुझे अच्छे घर में मेरा जन्म नहीं हुआ, मुझे अच्छे माँ बाप नहीं मिले, मुझे मेरा जन्म अच्छे शहर में नहीं हुआ, मेरा जन्म अच्छे देश में नहीं हुआ। दोस्तों, ये वही देश है जहाँ पे कुछ लोग दिन भर में एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा अर्न करते हैं। दोस्तों, अगर इसी देश में आप किसी ऐसे गांव, ऐसे सुदूर गांव में चले जाएं जहां पे मूलभूत सुविधाएं भी मौजूद नहीं हैं, जैसे कि सड़क, पानी, बिजली, वहां भी आप एक चीज़ देखेंगे कि कुछ लोग मैसिवली सक्सेसफुल हैं और वहीं पे ज़्यादातर लोग अपने किस्मत को कोस रहे हैं। सो द फैक्ट इज़, ये जितनी भी चीज़ें, ये जितने भी विचार हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, ये विचार ही हैं जो हमें बाधित करते हैं, हमें भटकाते हैं या हमें डाउटफुल स्टेट में रखते हैं ताकि हम अप्रोप्रिएट एक्शन न ले सकें। अनफॉर्चुनेटली यही कारण है कि हम उन चीज़ों को, उन अभिलाषाओं को पूरा नहीं कर पा रहे, उन सपनों को पूरा नहीं कर पा रहे या हम अपने जीवन में सफल नहीं हो पा रहे। अब बात करें समाधान की, तो इसका एक ही समाधान है। जी हाँ, आपने ठीक समझा। जब तक हम इन विचारों को अपने माइंड से एलिमिनेट नहीं करेंगे, जब तक इन्हें डिलीट नहीं करेंगे, जब तक इन्हें हम रीफ्रेम नहीं करेंगे, जब तक इन विचारों को सकारात्मक रूप से हम परिवर्तित नहीं करेंगे, तब तक हम पूरे फोकस होकर कर्म नहीं कर पाएंगे, एक्शन नहीं ले पाएंगे, अप्रोप्रिएट एक्शन नहीं ले पाएंगे। और जब तक हम अप्रोप्रिएट एक्शन नहीं लेंगे, we won't get the appropriate result. अब सवाल उठता है कि हम इन विचारों को कैसे बदलें, कैसे हम अपने भीतर सकारात्मक विचार उत्पन्न करें। आपने, मैंने कई प्रयास किए हैं, कई बार हमने सेल्फ हेल्प किताबें पढ़ी हैं, कई बार हमने मोटिवेशनल स्पीकर को सुना है, कई बार हमने रेजोल्यूशंस तय किए हैं, कई बार हमने ये ठाना है कि बस अब बहुत हो गया, अब नहीं, अब मैं इन बेड़ियों को तोड़ दूंगा। लेकिन होता क्या है, अल्टीमेटली कुछ ही समय के बाद गेट बैक टू पवेलियन, वापस हम वहीं पे पहुंच जाते हैं जहां से हम अपना सफ़र शुरू करते हैं। और यही एक बहुत बड़ी समस्या है एक आम इंसान के जीवन में। दोस्तों, जिस दिन आपने नकारात्मक विचारों को सकारात्मक विचार में परिवर्तित कर दिया, आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन एक कड़वी सच्चाई ये भी है कि आप ऐसा नहीं कर सकते। It is quite impossible until और unless you understand your mind. जब तक आप ये नहीं समझेंगे how does human mind act और वर्क्स, तब तक आप इन विचारों को नहीं ठीक कर सकते, क्योंकि ये आपके विचार पैटर्नाइज्ड हैं, पैटर्न्ड हैं आपके, जो आपके अनकॉन्शियस माइंड का, अवचेतन मन का हिस्सा है, और इन्हें आप आसानी से एलिमिनेट नहीं कर सकते या डिलीट नहीं कर सकते या रीफ्रेम नहीं कर सकते जब तक आप टेक्निकली ये ना समझ जाएं कि वो विचार आखिर किस आधार पे आपका मन या आपका अवचेतन मन उत्पन्न करता है। ये विचार विचार नहीं है, प्रतिक्रिया है। और इस प्रतिक्रिया को समझने के लिए इसके पीछे के क्रिया को समझना बहुत आवश्यक है। आपको ये समझना होगा कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से है, उसके मूल तक आपको पहुंचना पड़ेगा। जब तक आप इन मूल चीज़ों को नहीं समझेंगे, जब तक आप अपने माइंड को नहीं समझेंगे, जब तक आप ये नहीं समझेंगे how to deal with human mind, तब तक आप इन्हें बदल नहीं सकते। ये ह्यूमन माइंड जिसके बनने की प्रक्रिया 60 लाख सालों की है, फैसिनेटिंग थिंग, एक ऐसी चीज जो इस धरा पे दूसरे किसी स्पीसी के पास नहीं, केवल हम मनुष्य हैं जिसके पास मानव मस्तिष्क है, जिसकी क्षमता अपार है, अनॉर्मस, इतनी क्षमता कि आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं, दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं आपके लिए। लेकिन समस्या यह है कि हम इसके ऑपरेटिंग सिस्टम को नहीं जानते, हम इसे रन करना नहीं जानते, इसके साथ डील करना नहीं जानते, हम नहीं जानते कि इसके शक्तियों का हम इस्तेमाल कैसे करें, कहाँ वो शक्तियाँ छिपी हैं, कैसे उन्हें हम बाहर लाएं, कैसे उसका उपयोग करें। इन चीज़ों को आपको समझना ही पड़ेगा, अन्यथा माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आप जीवन भर सतत प्रयास करने के बावजूद भी सफल हो इसकी गारंटी नहीं है। दोस्तों, इस ह्यूमन माइंड को समझने का, इसके साथ डील करने का, इसे अप्रोप्रिएटली रन करने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन टूल जो आज दुनिया में एग्जिस्ट करती है, जिसका नाम है NLP, neuro linguistic programming. So अगले सेशन में मैं आपको बताऊंगा what is NLP, how it works और कैसे ये ह्यूमन माइंड को डील करने के लिए एक बेहतरीन टूल साबित हो रहा है पिछले 50 सालों से। मैं ये बताऊंगा कि कैसे आप NLP के टेक्निक्स को समझकर, सीखकर अपने माइंड को रन कर सकते हैं अप्रोप्रिएटली, अपने माइंड के ऑपरेटिंग सिस्टम को समझ सकते हैं, आप अपने माइंड को रीप्रोग्राम कर सकते हैं, रीडिज़ाइन कर सकते हैं। किसी भी वक्त आप नकारात्मक स्टेट से सकारात्मक स्टेट में अपने आप को ट्रांसफ़र कर सकते हैं और मनचाही सफलता प्राप्त कर सकते हैं, मनचाहे एक्शंस ले सकते हैं और मनचाहे रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। सो, अगले वीडियो में हम NLP को बेहतर तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर से दोबारा मुलाकात होगी। अगर मेरे कंटेंट आपको पसंद आ रहे हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ-साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि उससे आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिल जाएगी, ताकि आप इस पूरे सीरीज़ में, जैसा कि मैंने कहा था कि ये पूरा एक सीरीज़ है जहाँ पे मैं सफलता को लेकर कई सारी चीज़ें आपके सामने लाने जा रहा हूँ। सो ऐसे में आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए जैसे ही मैं अपने वीडियो को अपलोड करूँ। इसके साथ साथ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। इसके अलावा आप मेरे लाइव इंटरेक्टिव सेशंस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी है जहां से रजिस्टर करके आप एनरोल कर सकते हैं। That is completely free. मैं SANDEEP KUMAR इस वक्त आपसे विदा ले रहा हूं। अगली वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, आबाद रहें। Thank you.